Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। Nifty और Bank Nifty के ऊपर सुबह मैं प्री मार्केट एनालिसिस दिया था एंड उसके बेसिस पे ही अपने प्रीमियम ग्रुप जो हमारा टेलीग्राम है एंड प्रीमियम ग्रुप जो हमारा व्हाट्सएप है उसके बेसिस पे ही मैं टारगेट भी दिया था, पोजीशन भी दिया था, जो हमारा प्रॉफिट बुकिंग हो गया। सुबह मैं जो आप लोगों को एंट्री दिया था, एंट्री के पीछे रीजन था दोस्तों, यहाँ पे अपने प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल पे Nifty बैंक नहीं रुकना और यहाँ पे अपने प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल का ये रिजेक्शन लेना। जैसे ही इसने रिजेक्शन लिया सुबह लाइव मार्केट में, उसके बेसिस पे मैं क्या किया दोस्तों, Bank Nifty के अंदर सुबह पोजीशन बताया था कितने पे, 1041 पे, ठीक है। एंड उसके बाद जो फॉल गिरने लगा, हमारा 140 का कॉल हमारा 210 तक का जो टारगेट प्रोवाइड किया, ये 310 तक का जाके आया दोस्तों, 310 तक का जाके आया है। एंड यहाँ पे पोजीशन जो बनी है, पोजीशन कंप्लीटली यहाँ पे सेलिंग बनी है, तो हम लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग किया। अभी मैं आगे एनालिसिस से जाने से पहले मैं आपको अपडेट देना चाहता हूँ दोस्तों। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है एंड मेरे दो प्रीमियम ग्रुप मेंबर है, आपको पता ही है 799 जो मेरा प्रीमियम ग्रुप है दोस्तों, जो मेरा प्रीमियम ग्रुप है टेलीग्राम एंड मेरा व्हाट्सएप का ब्रॉडकास्ट ग्रुप है, जिधर व्हाट्सएप का जो मेरा ब्रॉडकास्ट ग्रुप है उसके अंदर जो मैं ट्रेड प्रोवाइड करता हूँ उसी में ही एक या दो ट्रेड निकाल कर मैं अपने 799 के ग्रुप में भी प्रोवाइड करता हूँ दोस्तों। बस ये आपको क्लैरिटी देना था क्योंकि कई लोग कुछ गलत समझ रहे थे मेरे पेड सर्विसेज को लेकर। अभी मार्केट में मंडे लाइव मार्केट में हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग उस पर ही बात करने वाले हैं। ब्रेकआउट्स एंड ब्रेकडाउन ड्रॉ करेंगे। ये ब्रेकडाउन है, ये रिसेंट ब्रेकडाउन है, ये प्रीवियस डे ब्रेकआउट है, ये मेजर ब्रेकआउट है। अगर समझो Wednesday लाइव मार्केट में, Wednesday लाइव मार्केट में अगर मार्केट के अंदर हम लोगों को पोजीशन 41,233 के नीचे क्लोजिंग दिख रहा है, 41,162 के नीचे क्लोजिंग दिख रहा है, तो एक मेजर फॉल आएगा। जो मेजर फॉल आपको अपने प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल 4713 तक लेके जाएगा, 47 13 तक लेके जाएगा दोस्तों। अभी यहाँ पे जो हमारा पोजीशन है, जो हमें 14 47 13 तक लेके जाएगा, इसे रिट्रेस करेगा। अगर नहीं स्टॉक इंडेक्स के अंदर कुछ पोजीशन यहाँ पे रिट्रेस हो रही है तो मेजर रिवर्सल रैली हम लोगों को देखने को मिलेगा। पर मैं थोड़ी बहुत बाइंग के बाद मंडे लाइव मार्केट में एक अच्छी सी सेलिंग देख रहा हूँ। थोड़ी बहुत बाइंग के बाद मैं अच्छी खासी सेलिंग देख रहा हूँ निफ्टी बैंक में Wednesday लाइव मार्केट में। और जो निफ्टी 50 का एनालिसिस अपने प्रीवियस वीडियो में दिया था, उसके बेसिस पे ही अपने previous breakdown level, gap down level को निफ्टी 50 ब्रेक नहीं किया एंड यहाँ पे उसका रिजेक्शन हुआ और निफ्टी 50 फॉल किया। निफ्टी 50 फॉल किया है तो अपने प्रीवियस ट्रेडेड वैल्यू के हाई लेवल पे इसने सपोर्ट लिया। अगर समझो मंडे लाइव मार्केट में 17682 का लेवल ब्रेक कर रहा है, ब्रेक करते हुए 17652 का लेवल ब्रेक कर रहा है, तो इमीडिएट फॉल करेगा 17573। हो सका तो Wednesday लाइव मार्केट में काफी नीचे तक गिरेगा, पर हम लोग क्या करेंगे, हम लोग उतना नीचे गिरे तक थोड़ी वेट करेंगे। हम लोग हमारा पोजीशन अपने depend upon breakouts and breakdown काम करेंगे दोस्तों। ये था निफ्टी और bank Nifty का एनालिसिस। जिधर निफ्टी 50 में रिट्रेसमेंट चाहिए, रिट्रेसमेंट नहीं है तो रिजेक्शन है। अगर रिजेक्शन है तो पोजीशन क्लियर है, फॉल है। रिट्रेसमेंट है तो रैली दे के फॉल है निफ्टी 50 में। और यहाँ पे इम्प्रॉपर बाइंग है, जिस इम्प्रॉपर बाइंग में मैं बाइंग नहीं देख रहा हूँ, मैं सेलिंग ही देख रहा हूँ। एंड दोस्तों अगर आप learning sessions, paid premium group या अगर आप के पोर्टफोलियो में कुछ स्टॉक्स नेगेटिव भी है, पॉजिटिव भी है, जिसका पोजीशन आपको कहाँ पे स्क्वायर ऑफ करना है, कहाँ पे निकालना है, कहाँ पे रखना है, समझ में नहीं आ रहा है, तो दोस्तों इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सएप कर कर आप क्वेरी पूछ सकते हो। Thank you.